Everyone, myself Sakshi from Ascending Study Academy. आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नाइन Evolution. ठीक है, Heredity मैंने पढ़ा दिया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या होता है, Dihybrid cross क्या होता है, एक्वायर्ड ट्रेट, इनहेरिटेड ट्रेट, ठीक है, जीनोटिपिक, फिनोटिपिक, ये सारा मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो आइए देखते हैं Evolution क्या होता है। ठीक है, तो Evolution एक ऐसा प्रोसेस है जो टाइम के साथ धीरे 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 चेंज होकर एक नया स्पीसीज का फॉर्मेशन करता है। ठीक है, तो Evolution को कैसे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं? Evolution is a sequence of gradual changes. Gradual means धीरे धीरे समय के हिसाब से चेंज होना, which take place in the primitive organism. एक छोटे ऑर्गेनिज्म से या कोई किसी भी एक ऑर्गेनिज्म को चेंज करते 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 एक नए स्पीसीज का फॉर्मेशन कर देता है। उसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? Evolution बोलते हैं। जैसे हम ही लोग को ह्यूमन बींग्स को बोला जाता है कि वो एप से क्या इवॉल्व होके ह्यूमन बने हैं। ठीक है, एक दूसरा एग्जांपल मैं अगर मोबाइल फ़ोन का करूँ तो देखिए, पहले यूज़ में हम लोग क्या लैंडलाइन फ़ोन यूज़ करते थे। ठीक है, उसके बाद फिर धीरे धीरे वायरलेस टेलीफोन हुआ, उसके बाद फिर छोटा टच कीपैड वाला आया, ठीक है, उसके बाद बड़ा कीपैड आया, उसके बाद स्क्रीन टच आया, ठीक है, उसमें भी टू जी आया, थ्री जी आया, फिर देन फोर जी, अब क्या है फाइव जी है। तो ये क्या है, समय के साथ धीरे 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 इवॉल्व होता गया। तो ऐसा कोई भी प्रोसेस जो कि ग्रेजुअली धीरे धीरे समय के साथ चेंज होकर एक नया स्पीसीज का फॉर्मेशन करता हो, उसी प्रोसेस को हम लोग Evolution बोलते हैं। ठीक है, तो एग्जाम्पल के रूप में देखिए तीन सिचुएशन बताया गया। ठीक है, सिचुएशन फर्स्ट में देखिए क्या है, group of red and green beetles. देखिए इस फिगर में क्या दिखाया गया है कि एक मान लीजिए लीफ में ग्रीन बीटल्स और रेड बीटल्स दोनों रहते थे। ठीक है, लेकिन जो क्रो था वो सिर्फ रेड कलर विजिबल करता था। ठीक है, उसको ग्रीन कलर दिखाई नहीं देता था। तो क्या करेगा वो रेड कलर का ही पिकअप करेगा बीटल्स। तो इसमें क्या हो गया, रेड कलर के बीटल्स के नंबर कम हो गए, बच्चे क्या ग्रीन, तो ग्रीन आपस में आपस में रिप्रोड्यूस करके क्या करेंगे, अपना जनरेशन बढ़ा लेंगे, अपना स्पीसीज का फॉर्मेशन नया करेंगे। तो ये किसके बेस पे हुआ, कलर के बेस पे हुआ। तो ग्रीन कलर को क्या हो गया, ग्रीन कलर के बीटल को सर्वाइवल एडवांटेज मिल गया। ठीक है, तो आइए देखते हैं, crow eats these beetles as they can easily pick up red ones. ठीक है, वो रेड को क्यों खा रहा था, क्योंकि वो इसको ईजिली देख पा रहा था। ठीक है, there is colour variation during sexual reproduction. Sexual reproduction के थ्रू कलर वेरिएशन हो सकता है, साइज वेरिएशन हो सकता है, ठीक है, बॉडी शेप चेंज हो सकते हैं, हेयर कलर चेंज हो सकते हैं। तो बहुत सारे चेंजेस आते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू, जेनेटिक्स के थ्रू। ठीक है, तो crows are not able to see green beetles. तो कौवा जो था वो ग्रीन बीटल्स देख नहीं पा रहा था, इसलिए उनका क्या हो गया, उनका जनरेशन स्पीसीज बढ़ता गया बढ़ता गया, वो आपस में रिप्रोड्यूस करते गए और ये क्या हो गया, उनका जो सर्वाइवल था उनको एडवांटेज एक मिल गया। कलर की वजह से वो क्या होते थे, बच जाते थे। ठीक है, एक दूसरा केस हुआ group of red and blue beetles. देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किए, फिर उन्होंने एक मान लीजिए नया ब्लू कलर का कोई बीटल्स आ गया, ठीक है, लेकिन इसमें नंबर तो ज़्यादा ब्लू कलर के थे, ग्रीन कलर के हैं, और ब्लू कलर का जो वेरिएशन कम है, तो कौवा को जो रेड कलर और ब्लू कलर दोनों दिख रहा था, तो वो दोनों पिकअप करेगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा कौन पिकअप होगा, रेड पिकअप होगा और ये ग्रीन, ब्लू कलर। जो ब्लू कलर का बीटल्स है वो तो कम नंबर में है, तो इनका क्या हो जाएगा, ये इनका तो नंबर कम होने लगेगा अगर क्रो इसको हमेशा पिकअप करने लगेगा। लेकिन अचानक से क्या होता है कि एलिफेंट का फुट सिर्फ रेड वाले स्पीसीज पे पड़ता है और क्या होता है इनका जनरेशन यहीं पे ये लोग मर जाते हैं, तो बचा कौन, ब्लू। तो ब्लू आपस में रिप्रोडक्शन करके क्या बना देते हैं, एक अपना स्पीसीज बना लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या हुआ, इनको कोई भी स्पीसीज सर्वाइवल एडवांटेज कलर के थ्रू नहीं हुआ, अचानक से कोई एक्सीडेंटल केस हुआ जिससे कि ब्लू मर गए, रेड मर गए, बचा क्या, ब्लू। तो देखिए due to colour variation few blue beetle appear forming blue population, ठीक है। Crow can see both red and blue, जो क्रो था वो रेड भी देख सकता था ब्लू भी, तो वो दोनों को पिकअप करेगा, तो जो ज़्यादा नंबर में रहेंगे उनको कम इफेक्ट होगा, जो तो कम नंबर में रहेंगे उनका जो नंबर है वो धीरे धीरे कम होके ख़त्म ही हो सकता था। लेकिन फिर अचानक से क्या हुआ, एक हाथी आया, एलिफेंट आया, वो रेड बीटल्स को किल कर दिया, ठीक है। तो क्या बच गए, ब्लू बीटल सर्वाइव कर गए और रिप्रोड्यूस करके अपना नंबर इंक्रीज कर दिया, ठीक है। In this case there is no survival advantage, इनमें कोई सर्वाइवल एडवांटेज नहीं था। पहले वाले केस में क्या था, वो ग्रीन कलर के थे इसलिए उनको एडवांटेज मिल रहा था, इसमें तो कोई एडवांटेज नहीं था, लेकिन अचानक से एक एक्सीडेंटल कैलेमिटी आ गई जिसकी वजह से ये ब्लू वाले बच गए, ठीक है। थर्ड सिचुएशन में क्या आता है, group of red beetles and bushes. इसमें क्या है कि एक रेड बीटल्स के थे, उन्होंने क्या किया, अपना इनको खाना मिलता गया और अपना ये रिप्रोड्यूस करते गए करते गए और इंक्रीज नंबर इनका इंक्रीज होता गया। लेकिन अचानक से क्या हुआ कि प्लांट को डिजीज़ हो गया, ठीक है। प्लांट एक हमारा डिजीज़ से सफ़र करने लगा, जिससे कि उनका जो फूड था वो धीरे धीरे कम होने लगा। तो जब खाना ही नहीं मिलेगा तो ग्रो कहाँ से करेंगे, तो फिर बीटल्स की भी साइज क्या होगी, कम होने लगी। लेकिन फिर जैसे ही प्लांट हमारा डिजीज़ फ्री हो गया, ठीक है, जैसे प्लांट में डिजीज़ हट गया तो फिर बीटल्स को फूड ज़्यादा मिलने लगा, फिर खा के वो लोग क्या करने लगे, उनका भी जो रिप्रोडक्शन था प्रोसेस वो चलने लगा और उनका इंक्रीज चेंज हो गया, वो नॉर्मल साइज में आ गए, ठीक है। तो ये क्या था, ये इनहेरिटेड नहीं था। इनहेरिटेड क्या होता है और एक्वायर्ड ट्रेट क्या होता है ये देखते हैं। ट्रेट्स मीन्स क्या होता है, कैरेक्टर होता है, ठीक है। तो दो टाइप के कैरेक्टर होते हैं, एक्वायर्ड ट्रेट और इनहेरिटेड ट्रेट। इनहेरिटेड ट्रैक क्या होता है, <clears throat> ऐसा कोई भी कैरेक्टर जो हमें अपने पेरेंट्स से मिला हो, ठीक है, वो हमेशा एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन पास होता है। जैसे कि अगर हमारे मम्मी पापा हैं तो उनसे ज़रूर हमारा कुछ ना कुछ फेस रिसेंबल करता है। जो किसी के फादर का नोज़ रिसेंबल करता है, किसी का बॉडी शेप रिसेंबल करता है, या किसी का हेयर रिसेंबल करता है, ठीक है। तो इनहेरिटेड ट्रेट मतलब जो हम लोग को बचपन से ही ट्रांसफ़र हुआ है पेरेंट्स से, उस चीज़ को हम लोग इनहेरिटेड ट्रेट्स बोलते हैं, ठीक है। ये कहाँ होता है? ये they get transfer to the progeny. जैसे कि दादा दादी से पेरेंट्स में ट्रांसफ़र हुआ, पेरेंट्स से हमारे में, फिर हमारे से फिर हमारे पेरेंट्स में ट्रांसफ़र होगा, तो ये हमेशा ट्रांसफ़र होते रहता है, ठीक है। They can not direct evolution, example low weight of starving beetles. ये क्या होता है? ये Evolution के थ्रू डायरेक्ट ये शो नहीं करता है। जैसे अगर हमारा, सॉरी ये गलत दिया हुआ है, एक्वायर्ड ट्रेट देखिए क्या है, these are trait which are develop in a individual due to special condition. Acquired trait वो होता है जैसे अगर हम लोग कंडीशन के हिसाब से जो हम लोग नया कैरेक्टर अपने में इवॉल्व करें उसको हम लोग एक्वायर्ड ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने म्यूज़िक याद करना सीखा, डांस करना सीखा, या फिर अपना अपने टाइप का फूड नया सर्च करना सीखा, तो ये सब क्या है, हमने अपने से सीखा लर्निंग के थ्रू, ठीक है। इस प्रोसेस को या इस चीज़ को हम लोग एक्वायर्ड ट्रेट बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, ये हमसे दूसरे में ट्रांसफ़र नहीं होगा। क्यों? जैसे कि फॉर एग्जांपल जो पहलवान होता है उसका बेटा पहलवान तो नहीं हो सकता, क्योंकि ये इनहेरिटेड नहीं है, ये ट्रांसफ़र नहीं हो सकता, उसको बनने के लिए उसको मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये जीन पे डिपेंड नहीं रहता है। देखिए स्पेशिएशन क्या होता है। स्पेशिएशन सिंपली भाषा में बोले तो एक नए स्पीसीज़ का फॉर्मेशन करना, उसी प्रोसेस को स्पेशिएशन कहते हैं, ठीक है। It is the process of formation of new species. नए स्पीसीज़ का फॉर्मेशन करना स्पेशिएशन हो सकता है। बहुत टाइप से स्पेशिएशन का नया स्पीसीज़ फॉर्म कर सकते हैं। जैसे एक ग्रुप में दो अगर आपस में रेड और ग्रीन रह रहे हैं, अचानक से कोई जोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ठीक है, या नेचुरल सिलेक्शन हो गया, या जेनेटिक ड्रिफ्ट हो गया, तो रेड वाला इधर अब मान लो अलग से रहने लगा, ब्लू वाला अलग, तो कुछ दिन बाद ये दोनों आपस में इंटरब्रीड नहीं कर पाएंगे। आगे मैं बताऊंगी कि कौन कौन सा प्रोसेस है जिससे कि स्पेशिएशन हो सकता है। देखिए species is a group of similar individual, ठीक है। स्पीसीज क्या होता है, एक सिमिलर इंडिविजुअल का ग्रुप होता है that belong to a population that can interbreed and produce fertile offspring. Speciation का मतलब क्या होता है कि एक ग्रुप हो जिसमें कि सेम, जैसे ह्यूमंस है तो हम लोग सेम स्पीसीज हैं, एक दूसरे के साथ रिप्रोड्यूस कर सकते हैं और नए फर्टाइल ऑफस्प्रिंग का जन्म दे सकते हैं, तो इसी को हम लोग स्पेशिएशन बोल सकते हैं, ठीक है। और कैट और लायन में क्या हो सकता है, ये दोनों अलग-अलग स्पीसीज़ हैं। क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड नहीं कर सकते हैं। इनमें वेरिएशन बहुत तरीके से आता है। देखिए जैसे कि ways by which speciation take place, कौन कौन सा ऐसा तरीका है जिससे कि हमारा Evolution के थ्रू स्पेशिएशन होता है, पहला जीन फ्लो होता है। Occurs between population that are partially but not completely separated. Gene flow के थ्रू होता है, जो जेनेटिक कैरेक्टर होता है उनमें जीन का थोड़ा सा चेंज हो जाता है, जो कि उनका जो कैरेक्टर है थोड़ा अलग अलग हो जाता है, ठीक है। पूरे तरीके से अलग नहीं होते हैं बट कम्प्लीटली थोड़ा थोड़ा वो लोग अलग होते हैं, इसको हम लोग जीन फ्लो कहते हैं। या एक जेनेटिक ड्रिफ्ट प्रोसेस होता है। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या है? It is the random change in the frequency of alleles in a population over successive generation. Genetic drift generation by generation धीरे धीरे शो करता रहता है, ठीक है। क्या होता है, उनके जीन के पेयर में चेंजेस आ जाते हैं अचानक से, उनके डीएनए में चेंज आते आते हैं, उनके क्रोमोसोम के नंबर में चेंज आते हैं, जिससे कि वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। तो क्या हो गया, वो अलग स्पीसीज़ के कैटेगरीज में आ गया और हम लोग अलग स्पीसीज़ के कैटेगरी में आ गए। जैसे कि अफ्रीका अलग है और साउथ और नॉर्थ इंडियन वाला अलग है सब, ठीक है। गोरे और काले लोग अलग है, जैसे हम लोग के देश में पहचाने जाते हैं, ठीक है। और नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है? सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, ठीक है। इसको शॉर्ट शॉर्टकट में हम लोग बोल सकते हैं सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, ठीक है। नेचर उसी को सेलेक्ट करता है जो ज़्यादा फिट हो, जो अपने आप की सुरक्षा स्वयं कर सकता हो। जैसे कि एनिमल्स के ग्रुप में ही देख लीजिए, जो ज़्यादा स्ट्रांग रहता है वही ज़्यादा सर्वाइव कर सकता है, ठीक है। तो नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है कि survival of fittest, the process by which nature select and consolidates those organisms which are most suitably adapted and possesses favourable variation. जैसे कि पहले पहले एक्सेप्शन में बताया गया था कि रेड और ग्रीन कलर के बीटल्स थे, ठीक है। तो इसमें जो कलर वेरिएशन था ग्रीन कलर वाला वो बच जाता था, तो उसको नेचर ने सेलेक्ट कर लिया था क्योंकि क्रो को वो कलर दिखाई नहीं देता था। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है। तो ऐसा जो फिटेस्ट हो या जो अपने से एनिमी से वो अपने आप को बचा सकता हो या किसी भी तरह के वेरिएशन से जो कि उनको बचा सके, उसी प्रोसेस को हम लोग नेचुरल सिलेक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो जो Evolution और क्लासिफिकेशन होता है दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। कैसे इंटरलिंक्ड है देखिए, classification of species is reflection to their evolutionary relationship. जो स्पीसीज़ का क्लासिफिकेशन होता है कि ये स्पीसीज़ अलग है वो स्पीसीज़ अलग है, तो वो जो होते हैं कि Evolution के थ्रू ही उनका जो रिलेशनशिप बनाया जाता है, ठीक है। The more characteristic two species have in common they more close they are related. जैसे कि अगर आपस में जैसे कि शेर और टाइगर और पैंथर का अगर हम लोग कैरेक्टर मिलाए तो दोनों स्पीसीज सेम है, क्योंकि उनका जो दोनों का कैरेक्टर है वो बहुत आपस में मिलता जुलता है, ठीक है। The more closely they are related the more recently they have common ancestor. जैसे ही वो एक दूसरे से तो उनके जो एंसेस्टर रहेंगे वो भी एक दूसरे से रिलेटेड रहेंगे। देखिए होमोलॉगस ऑर्गन क्या होता है और एनालॉगस ऑर्गन क्या होता है। होमो मीन्स सेम, ठीक है, लॉगस मीन्स अपीयरेंस। ऐसा कोई भी चीज़ जो कि सेम दिखने में हो, ठीक है, मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एविडेंस। जैसे कि ये बैट का जो ये हाथ है और बर्ड का जो हाथ है दोनों में ही जो उनका स्ट्रक्चर है वो सेम देखने में है, लेकिन जो फंक्शन है दोनों का अलग अलग है, ठीक है। जो बैट का स्ट्रक्चर है, होमोलॉगस मीन्स क्या होता है, होमो मीन्स सेम होता है, लॉगस मीन्स स्ट्रक्चर। तो जो बाहर से देखने में लगे कि इन लोग का स्ट्रक्चर सेम है, लेकिन वो क्या करते हैं, अलग अलग फंक्शन कैरी आउट करते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल में देख लीजिए, four limb of horse, horse का जो फोर लिम्ब है या विंग्स जो बैट का है, ठीक है, और पॉ ऑफ कैट है, जो है सबका जो बनावटी है सेम है, लेकिन दो सारे लोग अलग अलग फंक्शन करते हैं। फोर लिम्ब हॉर्स क्या करता है, रनिंग में काम करता है अपना, और विंग जो है उसका बैट का फ्लाइंग में काम करता है, और कैट का जो पॉ है वॉकिंग में या अटैक में काम करता है। और तीनों का जो बनावटी है उसका स्ट्रक्चर सेम है, लेकिन फंक्शन क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। These organ have same basic structural plan origin but different function. इन लोग इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डाइवर्जेंट Evolution, ठीक है, एच डी, ठीक है। होमोलॉगस को हम लोग डाइवर्जेंट Evolution भी बोलते हैं। एनालॉगस ऑर्गन क्या होता है, एनालॉगस मीन्स अलग अलग दिखने वाले, लॉगस मीन्स स्ट्रक्चर, ऐसा स्ट्रक्चर जो कि दिखने में अलग हो लेकिन फंक्शन सेम करता हो, ठीक है। जैसे कि बैट का विंग्स हो गया, विंग्स ऑफ बर्ड हो गया, तो ये दोनों का जो बनावटी है वो अलग अलग है, लेकिन काम क्या करते हैं, दोनों उड़ने का ही काम करते हैं, ठीक है। तो देखिए चार्ट वाइज डिफ्रेंशिएशन क्या है, होमोलॉगस और एनालॉगस। होमोलॉगस डाइवर्जेंट Evolution करता है, इसको हम लोग एच डी से याद कर सकते हैं, होमोलॉगस डाइवर्जेंट Evolution, और इसको हम लोग ए सी से याद कर सकते हैं, ठीक है। एनालॉगस तो कन्वर्जेंट Evolution. आइए देखते क्या होता है homologous. Homo means same, logos means दिखना, देखने में जो सेम हो तो क्या फंक्शन क्या करेंगे, अपोजिट, मतलब काम अलग अलग करेंगे। और लेकिन एनाटो एनालॉगस में क्या होगा, देखने में तो अलग अलग, लेकिन उनका फंक्शन क्या होगा वो डिफरेंट होगा। It is the study of organs which have similar in origin but different in function. एक ही जैसा बन रहेगा लेकिन उनका काम क्या रहेगा, अलग। ऐसे ऑर्गन्स को हम लोग होमोलॉगस ऑर्गन कहते हैं। Anatomically this organs have same structure, हम लोग देखेंगे एनाटॉमिकली तो उसका स्ट्रक्चर सेम रहेगा। और लेकिन एनालॉगस में क्या होगा, it is the study of organ which has similar in function function but different in origin. उनका जो फंक्शन रहेगा, काम करने का तरीका एक रहेगा, लेकिन उनका जो बनावटी है वो अलग अलग रहेगा। ऐसे ऑर्गन्स को हम लोग क्या बोलते हैं, एनालॉगस ऑर्गन, ठीक है। Anatomically this organ have different structure, उनका जो स्ट्रक्चर होता है डिफरेंट होता है, ठीक है। तो H D means homologous divergent evolution, analogous means A C, analogous convergent evolution.
ये देखते हैं फॉसिल्स क्या होता है। The remains and relics of dead organisms that lived in remote past. ऐसा जैसे डेड ऑर्गेनिज्म का कुछ रिमेन पार्ट्स रह जाता है, कुछ तो सड़ गल जाते हैं, ठीक है, कुछ ऐसा पार्ट होता है जो प्रिजर्व रहता है ज़मीन के अंदर भी, ठीक है, उसी जो रिमेन चीज़ बच जाता है उसी को हम लोग फॉसिल्स बोलते हैं, ठीक है। तो फॉसिल क्या करता है, provide evidence of evolution. Fossils के थ्रू हम लोग Evolution को कि डायनासोर तो हम लोगों ने देखा नहीं, लेकिन उसका जो फॉसिल्स था उसके हिसाब से हम लोग अंदाज़ा लगाते हैं कि हाँ पहले के ज़माने में डायनासोर प्रेजेंट थे, क्यों? कि उनके फॉसिल के थ्रू, ठीक है। एग्जाम्पल फॉसिल्स कॉल्ड आर्कियोप्टेरिक्स, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म, एक ऐसा एनिमल था जिसका नाम आर्कियोप्टेरिक्स था, ठीक है। उस, उसके पास क्या था, विदर फिंग्स, फेदर विंग्स था, ठीक है, बर्ड के जैसा उनके पास विंग्स था और टीथ लेकिन और टेल रेप्टाइल्स की तरह था। ये क्या है, कनेक्टिव लिंक है किसके किसके बीच में, रेप्टाइल्स और बर्ड के बीच में, ठीक है। आर्कियोप्टेरिक्स एक ऐसा जानवर था जिसका विंग था, पंख था बर्ड की तरह, लेकिन दांत और पूंछ था रेप्टाइल की तरह। तो ये दिखाता है कि ये कॉमन एंसेस्टर है किसका, रेप्टाइल्स और बर्ड के बीच में। देखिए इसका ऐसा, इसके पास विंग भी है किसकी तरह, बर्ड की तरह, लेकिन इसके पूंछ भी है किसकी तरह, रेप्टाइल की तरह। तो ये क्या है, कनेक्टिव लिंक किसके किसके बीच में है, रेप्टाइल्स और बर्ड के बीच में। फॉसिल का सिग्निफिकेंस क्या है, fossils are formed layer by layer in the earth crust. Fossil कहाँ बनता है, हमारे अर्थ के लेयर बाय लेयर में बनता है, ठीक है, अर्थ के क्रस्ट में बनता है। The animal and plant which existed earlier, जो पहले रहते थे, ठीक है, are buried in deeper layer, वो डीपर लेयर में रहते दबे थे, ठीक है, which once found in upper layer, जो जितना अंदर दबा रहता था अगर वो उतना ही ज़्यादा पुराना ऑर्गेनिज्म था, ठीक है। It is found that deeper fossils have simpler structure than found than upper layer. ऐसा पाया गया है कि जो सबसे जो डीपर अंदर अर्थ के क्रस्ट में रहते थे वो सिंपल स्ट्रक्चर के थे, और जो अपर लेयर वाले थे थोड़े ज़्यादा कॉम्प्लिकेटिव स्ट्रक्चर थे, ठीक है। Complete fossil record of animal like horse, camel, man has help us to study the stages of evolution. हम लोग हॉर्स के थ्रू, कैमल के थ्रू या मैन के थ्रू हम लोग Evolution के स्टेजेस को ईजिली पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग अगर ये फॉसिल का एज निकालना हो, अगर हम लोग की ये कितने साल का है, ये कितना पुराना फॉसिल है, तो उसको हम लोग दो मेथड से निकाल सकते हैं, एक रिलेटिव मेथड से, एक डेटिंग फॉसिल से, ठीक है। रिलेटिव मेथड कैसे होता है, on digging the fossils which are closer to the surface are most recent than the fossil found in deeper layer. हम लोग जैसे ज़मीन की खुदाई कर रहे हैं, जो जितना पहले निकलेगा, ठीक है, वो पहले का फॉसिल रहेगा, लेकिन जितना अंदर वो रहेगा वो उतना ही पुराना ऑर्गेनिज्म रहेगा। ये दूसरा हम लोग डेटिंग फॉसिल से निकाल सकते हैं।
दूसरा प्रोसेस है डेटिंग फॉसिल, ठीक है। कार्बन डेटिंग मेथड होता है। It is done by detecting the ratios of different isotopes of same element, ठीक है। जैसे कोई हमको एलिमेंट अर्थ के क्रस्ट से मिला कोई फॉसिल, तो उसका हम लोग आइसोटोप सी फोर्टीन के साथ हम लोग उसका, उसके हिसाब से हम लोग निकाल सकते हैं कि उसका कौन सा आइसोटोप है कार्बन का, उसके हिसाब से पता कर सकते हैं कि कितना पुराना फॉसिल है। एक और Evolution आजकल आर्टिफिशियल भी हो गया है। देखिए ह्यूमंस के थ्रू जैसे इन्होंने वाइल्ड कैबेज को कितने टाइप का बना दिया है। वाइल्ड कैबेज को कोहराबी भी बोलते हैं। फिर नया Evolution हुआ कैलीफ्लावर में, फिर ब्रोकली में हुआ, कैबेज में, रेड कैबेज में, कैली में, ठीक है। तो एक जो वाइल्ड कैबेज था इसको Evolution के थ्रू हम लोग ने इतने टाइप का बना दिया है। तो आइए देखते हैं कि कैसे कैसे इनका Evolution हुआ। Selection of short distance between the leaves has led to the formation of cabbage that wheat. जो हम लोग का जो शॉर्ट डिस्टेंस में जो लीफ था वो उन्होंने कैबेज का फॉर्मेशन कर दिया जो हम लोग खाते हैं, ठीक है। सिलेक्शन फॉर अरेस्टेड फ्लावर, जो फ्लावर था अगर हम लोग अरेस्ट उसको कर देते हैं उनका डेवलपमेंट, तो वो क्या हो जाता है, ब्रोकली के फॉर्म में हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। Selection for sterile flower has made cauliflower, अगर हम लोग स्टराइल फ्लावर का सिलेक्शन करें तो हम लोग को क्या मिलता है, कॉलीफ्लावर मिलता है, ठीक है। सिलेक्शन फॉर स्लोवन स्टेम, अगर हम लोग स्लो स्वोलन स्टेम का अगर हम लोग सिलेक्शन करें तो हम लोग को कोहर कोहराबी मिलेगा, ठीक है। सिलेक्शन फॉर लार्ज लीव्स, तो हम लोग को क्या मिलेगा, केल मिलेगा खाने के लिए, ठीक है। सिलेक्शन फॉर कलर्ड लीव्स, तो हम लोग को रेड कैबेज मिलेगा। तो क्या हम सेलेक्ट करते हैं, हम लोग को क्या बनाना है उसके हिसाब से हम लोग इतने टाइप के यूज कर सकते हैं, ठीक है। कैबेज बना सकते हैं, ब्रोकली बना सकते हैं, कैलीफ्लावर बना सकते हैं, कोहराबी बना सकते हैं, केल बना सकते हैं और रेड कैबेज बना सकते हैं। तो ये हम लोग के ऊपर डिपेंड करता है कि हम लोग क्या सेलेक्ट करते हैं। अगर हम लोग अरेस्टेड फ्लावर सेलेक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, ब्रोकली बनेगा, ठीक है। तो ह्यूमन Evolution किसके किसके थ्रू हम लोग स्टडी कर सकते हैं, एक्साकेवेटिंग के थ्रू, टाइम डेटिंग के थ्रू, फॉसिल के थ्रू और डिटर्मिनेशन डीएनए सीक्वेंसेस, ठीक है। इसके थ्रू हम लोग ह्यूमन का Evolution स्टडी कर सकते हैं। Although there is a great diversity of human falls all over the world, all humans are single species. इतने सारे वर्ल्ड में हम लोग के कितने टाइप के वैरायटी के ह्यूमंस प्रेजेंट है, लेकिन उन लोग का जो स्पीसीज है सिंगल है, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, होमो सैपियंस, ठीक है। इनका साइंटिफिक नेम क्या है, होमो सैपियंस। साइंटिफिक नेम कैसे लिखा जाता है ये मैंने बता चुका है, ठीक है, डाइवर्सिटी वाले वीडियो में। देखिए, they didn't go in a single line, इनको एक सिंगल लाइन में वो लोग नहीं गए। जैसे ये अर्थ है तो कोई यहाँ गया, कोई इधर माइग्रेट किया, कोई इधर माइग्रेट किया, कोई इधर माइग्रेट किया, तो एक सिंगल लाइन में वो लोग का माइग्रेशन नहीं हुआ, ठीक है।
They went forward and backward, को, कोई आगे गया कोई पीछे गया, ठीक है, कोई एक लाइन में नहीं मूव किया। Moved in and out of Africa, जो अफ्रीका में कुछ लोग अंदर ही रह गए, कुछ लोग बाहर गए। माइग्रेशन, माइग्रेशन में अपने स्थान से मूव करना, ठीक है। Sometimes come back to mix with each other, जैसे बाई चांस एक ही है, मान लीजिए अफ्रीका है, कुछ लोग गए दस साल बारह साल बाद या सौ साल बाद कुछ लोग यहाँ रहे, फिर कुछ दिन बाद ये लोग अगर यहाँ से आए तो इसमें मिक्स हो गए, तो इनका जो जेनेटिक वेरिएशन चेंज हो जाएगा, इसका जेनेटिक वेरिएशन, तो मिक्स होके एक नया स्पीसीज बना लेते हैं, ठीक है। तो जो ह्यूमंस तो हमारे वर्ल्ड में बहुत टाइप के प्रेजेंट है, लेकिन उनको हम लोग एक सिंगल स्पीसीज में रख सकते हैं। क्या हम लोग बोल सकते हैं उनको? होमो सैपियंस बोल सकते हैं, ठीक है। सो इतना ही था Evolution में। Thanks for watching and don't forget to like and subscribe.